हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्रेडिट कार्ड से आप ऑनलाइन अर्निंग कैसे कर सकते हैं। यूट्यूब पे हालांकि बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं जो क्रेडिट कार्ड को गलत बताते हैं या फिर खर्चे का घर बताते हैं और नुकसानदायक बताते हैं। यकीन मानिए वो ऐसे सही बताते हैं, लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड को सही तरीके से यूज़ करें तो आप उससे पैसे भी कमा सकते हैं। और इसके बारे में यूट्यूब पे बहुत कम वीडियो है क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी है और बहुत कम लोगों को पता है। तो इसके बारे में जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए Financial raj को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे मेथड बताऊंगा जिसे यूज़ करके आप क्रेडिट कार्ड से पैसे अर्न कर सकते हैं। पहला मेथड है एफडी यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट। अब बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होगी कि यार क्रेडिट कार्ड से फिक्स्ड डिपॉजिट का क्या लेना देना। वैसे फिक्स्ड डिपॉजिट का नाम सुनते ही बहुत लोगों को लगता है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि आप फिक्स्ड डिपॉजिट 30 से 45 दिनों के लिए भी कर सकते हैं। और आप ये भी जानते होंगे कि क्रेडिट कार्ड का जो पेमेंट ड्यूरेशन होता है वो 30, 45 डेज़ और 60 डेज़ तक का मैक्सिमम होता है। तो आप क्या कर सकते हैं कि क्रेडिट कार्ड का अमाउंट विड्रॉ करके 30 से 45 दिनों के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट भी करवा सकते हैं। और इसके बारे में और जानकारी के लिए कि कौन सा फिक्स्ड डिपॉजिट बेटर रहेगा 30 से 45 दिनों के लिए, आप पैसा बाज़ार डॉट कॉम या फिर बैंक बाज़ार डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं और उनके कस्टमर सपोर्ट से बात कर सकते हैं, वो आपको ईजिली प्रोवाइड करवा देंगे। इसके अलावा आप अपने बैंक के ब्रांच में भी विजिट कर सकते हैं, वो भी आपको बता देंगे। ओके, तो फिक्स डिपॉजिट से भी आप अर्न कर सकते हैं। 30 से 45 दिनों के लिए उस पर पैसे डालें, जब आपका बिल जनरेट हो जाए और आपको पेमेंट करना हो तो उस पैसे को यानी कि फिक्स डिपॉजिट को तुड़वा लें और उससे क्या होगा कि जो आपका इंटरेस्ट होगा वो आपका बेनिफिट हो गया और जो अमाउंट होगा वो वापस से आप क्रेडिट कार्ड में डाल दें। तो इस तरीके से आपका क्रेडिट कार्ड का बैलेंस जो है वो आपको पैसे कमा के भी दे सकता है। दूसरा ऑप्शन होता है ऑटो स्वाइप। बहुत कम लोगों को पता होता है कि सेविंग अकाउंट में पैसे रखने पर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट जितना इंटरेस्ट मिल सकता है, उसमें एक ऑटो स्वाइपिंग एक्टिवेट करना होता है। अगर आपको इसके बारे में नहीं नहीं नॉलेज है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में अभी बताएं, मैं आपको एक कंप्लीट वीडियो बना के दूंगा कि ऑटो स्वाइप कैसे आ, मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट जैसा इंटरेस्ट देता है और आप उसको कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। एक्टिवेट करने का तरीका तो मैं अभी बता देता हूँ। नॉर्मली आप अपने बैंक ब्रांच विजिट करके या कस्टमर केयर में कॉल करके ऑटो स्वाइप एक्टिवेट करवा सकते हैं और उस पैसे को यानी कि क्रेडिट कार्ड के पैसे को अपने सेविंग अकाउंट में रख सकते हैं और वो नॉर्मल होता है, उस पैसे को आप कभी भी निकाल सकते हैं, लेकिन जितने दिनों तक आपके सेविंग अकाउंट में रहेगा उस पर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट जितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो ये एक तरीका भी है जिससे आप अपने क्रेडिट कार्ड मनी से पैसे अर्न कर सकते हैं। तीसरा मेथड्स है रिवॉर्ड्स। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जैसे एक क्रेडिट एप्लीकेशन है जिसके थ्रू आप अपने क्रेडिट कार्ड को यूज़ करते हैं तो हर एक ट्रांजैक्शन पर आपको रिवॉर्ड्स या कैशबैक मिलते हैं जिससे भी आप पैसा अर्न कर सकते हैं, यानी कि हर एक ट्रांजैक्शन पे। मैंने क्रेडिट के ऊपर एक छोटा सा वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि आप अपने क्रेडिट कार्ड के अमाउंट को कैश में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। आप ये वीडियो देख सकते हैं और इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
क्रेड का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और क्रेड के ऊपर आपको और डिटेल वीडियो चाहिए तो आप उसके बारे में भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ताकि मैं उसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बताऊं, क्योंकि क्रेड का बहुत सारा बेनिफिट है जो यूट्यूब पे तो बहुत कम लोगों ने बताया है, लेकिन जब मैं आपको एक्सप्लेन वीडियो, एक कंप्लीट वीडियो क्रेड एप्लीकेशन के बारे में बताऊँगा तो आप हैरान रह जाओगे कि इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं क्रेड एप्लीकेशन के, वो भी क्रेडिट कार्ड के लिए। तो क्रेडिट कार्ड पे इन तीन तरीक़ों से आप अर्न कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये तीनों मेथड आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर आपको इसके अलावा और कोई मेथड पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि हमारे ऑडियंस को भी इसके बारे में पता चल सकता है। तो अगर आपको अच्छा लगा है ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दें और Financial raj को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ।